इस वक्त पूरी दुनिया में पुतिन के उस कारखाने की चर्चा हो रही है जिसे मौत वाली फैक्टरी कहा जा रहा है पुतिन ने इस फैक्टरी में अपनी रक्षा मंत्री को बेजा और फिर ये विडियो पूरी दुनिया में वारल कर दिया गया बता जा रहा है कि जलंस्की को F-16 फाइटर जेट मिलने से पहले पुतिन ने बहुत बड़ा चक्रविव रचना शुरू कर दिया है स्क्रीन पर पहली बार रूस का सबसे खतरनाक हतियार ये हतियार कैसे तयार हो रहा है ये हतियार कितने बड़े पैमाने पर तयार हो रहा है ये सब देख कर पुतिन के दुश्मनों के होश ओड़ जाएंगे स्क्रीन पर पहली बार S-400 Air Defense System की फैक्टरी देखे ये योक्रेन के युद्ध में सबसे बड़े हमले की तयारी है कह सकते हैं कि ये नैथों के खिलाब सबसे बड़ी जंग के लिए रूस तयार बैठा है स्क्रीन पर पहली बार देखिए S-400 की मिसाइल कैसे बन रही है एक तरफ लॉंचर और दूसरी तरफ मिसाइल इन तस्वीरों में बहुत मसाला है इन तस्वीरों को आप पुतिन की ताकत का सबसे बड़ा शोक है सकते हैं पुतिन के इस खुफिया फैक्टरी को देखकर अमेरिका के भी होश उड़ गए है बाइडन ने अपनी फैक्टरी से रिपोर्ट लेनी शुरू कर दी है बाइडन को भी यकीन नहीं आ रहा कि पुतिन की मिसाइल फैक्टरी में इतनी तेजी से काम चल रहा है इसकी बहुत बड़ी बज़ा है पुतिन ने अब जो मांगा है उन्हें मिला है पोतिन ने टैंक मांगा, रूस की सेना को टैंक मिला पोतिन ने ड्रोन मांगा, रूस की सेना को ड्रोन मिला पोतिन ने मिसाइल मांगी, रूस की सेना को मिसाइल मिले इन हथ्यारों के साथ पोतिन ने योगरेन में बड़ा कहर मचाया है बड़े बड़े शहर आज रूस के मिसाइल हमलों के रूस टार्गेट बन रहे हैं और समीनी ओपेशन के लिए भी जब पुतिन ने ज्यादा फॉज मांगे तो रूस में वारण नई भरती शुरू हो गई पुतिन ने जो मांगा है पुतिन को वो मिला है जोक्रेन के युद्ध में धीरे-धीरे ही सही लेकिन रूस ने पकड़ और मजबूत बनाई है पुतिन की तैयारी बहुत पुक्ता कहीं जा रही है अब पुतिन की हत्यार वाली फैक्टरी 24 इंटु 7 काम कर रही है जिसमें दिन रात ऐसे हत्यार तैयार हो रहे हैं जो रूस को वाल्ड वार लड़ने में भी मदद करेंगे ऐसा दावा पश्चिन देश की मीडिया का भी है क्योंकि अब पुतिन को जैलन्सकी की तरफ से खत्रा बहुत बड़ा है यो उक्रेन को F-16 मिलने जा रहा है तो दूसरी तरफ नैटो के फाइटर जेट भी रूस से लड़ने को तैयार है इसलिए दुश्मन के लड़ाकों विमानों को रोकने के लिए पुतिन ने बड़ी तैयारी शुरू कर दी है F-16 रूस के आस्मान में भटक कर भी ना आपाए इसके लिए पुतिन ने अपने रक्षामंत्री शोईगू को नई जिम्मेदारी दी पुतिन ने सरगेई शोईगू को S-400 की फैक्टरी में भेज दिया शोईगू आए तो उनके एक तरफ S-400 के कैनिस्टर तयार हो रहे थे तो दूसरी तरफ उसकी एयर डिफेंस मैसाईल तयार हो रही थी इन तस्वीरों में बहुत जान है इन तस्वीरों में युद्ध का पूरा बजट समझा जा सकता है इन तस्वीरों में F-16 की मौत को भी देखा जा सकता है इसमें कोई शक नहीं कि अगर F-16 का सामना रूस के S-400 से हुआ तो वो हमला करने से पहले ही मारा जाएगा रूस का ये एयर डिफेंस सिस्टम दुनिया का सबसे बैतरी नहत्यार माना जाता है और भारत के अलाबा चीन समेत कई देश इससे लेस हो चुके है S-400 के मिसाइल 400 किलोमेटर की रेंज दग F-16 को मार सकती है इसकी गैरंटी खुद पुतिन देते है इस सुबत ये मिसाइल फैक्टरी सिर्फ S-400 ही नहीं बलकि दो और तरह के एर डिफेंस भी तयार कर रही है जिनकी तैनाती पहले से योक्रेन की जमीन या कहीं की डॉन बास के आसपास है मार्यू पुल में भी है और उन सभी जगों पर है जहां पर योक्रेन के फाइटर जेट और जैलन्सकी के ड्रोन हमले के फिराग में रहते हैं यहां S-400 के अलावा S-300 और S-350 एर डिफेंस सिस्टम भी तयार हो रहा है इसमें S-400 की रेंज 600 किलोमेटर से ज़ादा है S-300 के आधुनिक वर्जन की रेंज 500 किलोमेटर है वहीं S-350 की रेंज 500 किलोमेटर तक है सरगेई शोईगों ने पुतिन को रेपोर्ट भेज दी है और इस फैक्ट्री को दिये गए और और डेडलाइन के बारे में भी बता दिया है इसी पर पुतिन की प्लानिंग निर्बर करती है इसी तैयारी को देखकर पुतिन अपने अगले हमले का दायरा सेट करेंगे पुतिन को इस बात का पूरा शक है कि खेर सौन में बांध पर हुए हमले के बाद जैलेंसकी एक बड़ी साजिश रज रहे है और वो जवाबी हमले के नाम पर मौसको पर फिर से अटैक की तैयारी कर रहे है जैलेंसकी के फाइटर जेट से लेकर उनके ड्रोन को मौसको तकाने से रोकने की तैयारी कैसी है इसे समझने की जरूरत है रूस का बॉर्डर ही नहीं, खास कैपिटल सिटी मॉस्को को बचाने के लिए बहुत ही पुगता एयर डिफेंस जोन बनाया गया है इसमें सबसे बारी सरकल को S-500 एयर डिफेंस सिस्टम बचाता है जो विमान ही नहीं, परमाणू बलेस्टिक मिसाइल को भी रोक सकता है इसके अंदर का दारा S-400 एयर डिफेंस सिस्टम देखता है जो मिसाइलों के साथ स्टेल्थ फाइटर को भी ट्रैक करके मार गिरा सकता है इसके अंदर का दारा बुक एयर डिफेंस सिस्टम और पांच सिर S1 देखते हैं ये दोनों पॉइंट एर डिफेंस सिस्टम है 2022 में युद्ध के बाद 2023 में पुतिन ने अपनी हथियार फैक्ट्रियों को दिन दूना राच चौगुना काम करने का आदेश दिया है और इसमें वो कामयाब भी हुए है पुतिन की हथियार फैक्ट्री देखिए इसमें टैंक भी बन रहा है इसमें मिसाइले भी तयार हो रही है इसमें ड्रोन भी बन रहे हैं और इसमें बम और गोला बारूत भी तयार हो रहा है इस फैक्टरी में एक बड़े मिशन मोड पर काम चल रहा है, पुतिन यहां जरा भी देरी नहीं चाहते, पुतिन यहां हफ्ते के सातों दिन और दिन के 24 गंटे काम करवा रहे है। इसम को बहुत ही तैयारी के साथ खत्म भी करते जा रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं कि जैलन्सकी के लॉंग रेंज वाले हथियारों ने रूस को बहुत ज्यादा नुकसान पहुचा है। पुतिन के सामने चैलेंज ये भी है कि वो अपने हथियारों की क्वालिटी से समझाता ना करें। अभी पुतिन की हथियार फैक्ट्री की ज्यादा डीटेल नहीं दी जा रहे लेकिन बाइडन की नजर इस पर है। जैलन्सकी को भी खबरें मिल रही हैं। बाइडन से ज्यादा नजर तो यूरप की है। क्योंकि यहां का प्रोडक्शन रेट तै करेगा कि पुतिन का युद्ध कितने दिन चलेगा। पुतिन इस रेट को 100% वाली गैरंटी से बरकरार रखना चाहते हैं। हथ्यारों का प्रोडक्शन बढ़ा और असलहा पेसी से तैयार हुआ। तो पुतिन ज्यादा दिन तक युद्ध कर पाएंगे और फिर यूरप पर भी चड़ाई मुम्किन है। पुतिन जानते हैं कि हथ्यारों का प्रोडक्शन ठमा और कोला बारूट कम तयार हुआ। तो रूस का युद्ध और उनका नाटों के खिलाफ एजिंडा ओंधे मोग गिर जाएगा। पुतिन को अपने हथ्यारों की फैक्ट्री की पल पल की अपडेट चाहिए। पुतिन की नजर फैक्ट्री के उधबादन पर है।